दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 27 दिसंबर को एक निर्देश जारी किए हैं। आप जब सीईटी का एग्ज़ाम देने जाओगे तो उसको उसको लेकर कि क्या ड्रेस कोड रहेगा, क्या आपको लेकर जाना है, क्या नहीं लेकर जाना है, सब कुछ इसमें क्लियरली बताया गया है, कौन सी जर्सी पहन कर जानी है, कौन सी नहीं पहन कर जानी है। तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और जिन भी दोस्त, जो भी दोस्त सीईटी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उन तक आप ये वीडियो ज़रूर पहुँचाएँ, क्योंकि अगर वो एक भी चीज़ नहीं लेकर गए तो फिर उनके लिए दिक्कत खड़ी हो सकती है, उनको एग्ज़ाम से बाहर कर दिया जा सकता है। इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से देखें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें। ये ऑफिशियल अपडेट है अपने राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं आपके एग्जाम को लेकर, जो ग्रेजुएशन लेवल वाले हैं उनकी बात कर रहे हैं। तो दो तारीख को आपको एग्जाम होगा, सात तारीख और आठ तारीख को। और दो तारीख को जो दो एक दो दिन ये एग्ज़ाम होगा, तो इसमें आपका एक दिन दो चरणों में होगा, यानी कि चार चरणों में आपके एग्ज़ाम होंगे। तो सात तारीख को दो चरण है। पहला जो चरण है वो सुबह नौ बजे से और दोपहर बारह बजे तक होगा, और जो दूसरा चरण है सात तारीख को ही, वो होगा आपके ढाई बजे से और साढ़े पाँच बजे के बीच में। उसके बाद में अगली तारीख आ जाती है, अगला दिन आ जाएगा आठ तारीख। तो आठ तारीख को पहला जो एग्ज़ाम होगा सुबह वही नौ बजे से बारह बजे तक, यानी कि तीन घंटे का। और जो चौथा चरण होगा आठ तारीख को वही ढाई बजे से और साढ़े पाँच बजे के बीच में। तो ये तो हो गया आपका एक तरीके से टाइम टेबल कि आपका एग्ज़ाम कब कब होने वाला है। तो इन चार पारियों में आपका एग्ज़ाम होगा, तो इसको भी ध्यान में रख लें। जैसे आपका अगर सेंटर दूर आता है तो अगर मान लो सुबह की शिफ्ट में आपका आ गया तो जल्दी वहाँ पर चले जाए। खैर आगे बढ़ते हैं। इसमें सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है कि आपको सबसे पहले तो 30 तारीख को आपका जो प्रवेश पत्र है वो डाउनलोड कर लेना है, बोर्ड की वेबसाइट है, उसको लेकर तो जाना अनिवार्य है ही सही। तो उसको सबसे पहले आपको इंस्टॉल मतलब जो भी है वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आ, इन्होंने बताया गया है कि आपको जो भी नकल वगैरह आजकल करते हैं, आजकल क्या मतलब शुरू से करते हैं जो भी है, तो उस वो नहीं करनी है। अगर आप वो करते हो तो फिर आपको आगे के लिए जो आपका करियर है वो समाप्त हो सकता है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे जनरल इंस्ट्रक्शन हैं, वो तो सभी को बताएँ कि नकल वगैरह नहीं करनी चाहिए। उसके बाद दूसरा पॉइंट इन्होंने कहा है कि आप जब यात्रा करते हो तो उस दौरान रेल बस जिनमें भी यात्रा करते हो आप उनकी जो छतें हैं उन पर खड़े होकर यात्रा ना करें, जो भी है। अदरवाइज़ आप पर जो है यहाँ पर आपराधिक जो प्रकरण है वो दर्ज होने की संभावना है, मतलब जो भी है आपको इस तरीके से यात्रा नहीं करनी है। ये जनरल है जो कि सभी को पता है। आगे बढ़ते हैं, इन्होंने क्या कुछ बताया अब यहाँ से देख लो कि आपको डेढ़ घंटे पहले तो आपका जो सेंटर जहाँ पर भी आता है वहाँ पर जाना है, और एक घंटे पहले जो है वहाँ का जो गेट है वो बंद कर दिया जाएगा। एक घंटे के एक घंटे पहले आपको चले जाना है, अदरवाइज़ आपको जो है वहाँ पर एडमिट नहीं किया जाएगा, आपको वहाँ पर नहीं प्रवेश दिया जाएगा। तो ऐसा कुछ सामान्य जानकारियाँ यहाँ पर हैं। अपने लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो उसको हम जो है नीचे देखेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने बताया गया है कि अभी वापस जो है कोविड नाइन्टीन आ रहा है, तो इसलिए आपको थोड़े बहुत इनका जो भी कोविड नाइन्टीन के निर्देश हैं उनका पालन जरूर करना है, है ना। अभी तक तो सामान्य जानकारियाँ आ रही हैं। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आई है, क्योंकि अभी कोरोना जो है लगभग समाप्त हो गया था लेकिन वापस आ रहा है, तो आपको यहाँ पर ज़रूर ध्यान देना है कि मास्क लगाकर, मास्क ज़रूर ले जाना, क्या पता वहाँ पर मिले या नहीं मिले तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है, तो आपको छोटी सी भी प्रॉब्लम नहीं हो, इसलिए आप जो इनके जो भी गाइडलाइंस है इनकी पूरी उनका अच्छे तरीके से पालन करें। तो सबसे पहले आपको मास्क लगाकर ज़रूर जाना है, अनिवार्य है, आप मास्क ज़रूर ले जाएँ। दूसरा इन्होंने कहा है कि आपको जो है सैनिटाइज़र वगैरह वहाँ पर व्यवस्था की गई है तो उनका ज़रूर पालन कर लें, वहीं पर आपके लिए व्यवस्था की जाएगी। अभी तो आपके लिए सिर्फ एक इंपॉर्टेंट है कि आपको मास्क लेकर जाना है। दूसरा यहाँ पर कहा गया है, अब यहाँ पर ध्यान, यहाँ से ध्यान से वीडियो को देखना कि आपको जो प्रवेश पत्र हैं वो लेके जाना है और एक आपको जो है मूल फोटो युक्त जो पहचान पत्र हैं, जैसे आपका आधार कार्ड हो गया, पहचान पत्र हो गया, है ना, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, इनमें से जो भी आपके पास हो, आधार कार्ड तो सबके पास होगा, तो वो लेकर जाना है, ठीक है। अदरवाइज़ आपके, आपको जो है वहाँ पर प्रवेश नहीं दिया जाएगा। तो एक तो हो गया आपका प्रवेश पत्र, दूसरा आपका आधार कार्ड या पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है वो ले जाना है, और तीसरा आपके पास एक रंगीन फोटो होनी चाहिए नवीनतम, है ना, ऐसा नहीं है कई सालों पुरानी की हो, नई फ़ोटो खिंचवा लेना, वो आपको ले जानी है रंगीन फ़ोटो। और एक आपको जो है ले जाना है नीले रंग की स्याही वाला, मतलब एक बॉल पेन आपको ले जाना है। तो आपको एक तो पेन ले जाना है, एक रंगीन फ़ोटो, एक आधार कार्ड और एक आपका प्रवेश पत्र। तो चार चीज़ें अच्छे से याद कर लो, चार चीज़ें आपको भूल कर नहीं जानी है, इन चार को अच्छे से ले जाना है। अभी ड्रेस कोड आगे की जो भी है उनकी भी बात करेंगे, ड्रेस कोड अच्छे से देख लेना, वरना फिर आप वहाँ पर जो है कहाँ पर जो प्रॉब्लम हो जाएगी आपके लिए, तो ड्रेस कोड भी ज़रूर देख लेना। तो ये आपको लेके जानी है, बाकी इनके अलावा चार चीज़ों के अलावा कुछ भी आपको लेकर नहीं जाना है। आगे इन्होंने बात की है कि जो फोटोयुक्त पहचान पत्र हैं उसके आधार पर आपकी पहचान सुनिश्चित करेंगे कि हाँ भाई ये वही कैंडिडेट हैं या नहीं है, और तो नहीं आ गया। आपकी तलाशी लेकर लेंगे तो वो आपको तलाशी जो भी है वो दे देनी है, उसमें पूर्ण पूरा सहयोग करना है, ऐसा कुछ इन्होंने बताया है। अब आगे क्या यहाँ पर, यहाँ से ध्यान से देखना कि आपको जो है ना यहाँ सबसे पहले तो आ गया घड़ी, घड़ी पहन कर नहीं जानी है, ठीक है, आपको जो है उसकी अनुमति नहीं होगी, घड़ी पहन कर नहीं आए परीक्षा केंद्र में। उसके साथ ही जो नीला पेन है वही आपको लेकर जाना है। उसके अलावा कोई सा भी पेन, पानी की बोतल, purse, bag, geometry, pencil box, plastic pouch, किसी भी प्रकार का कैलकुलेटर, पेड जो गत्ता वगैरह जो भी हम बोलते हैं वो, पेन ड्राइव, रबड़, लोग रबड़ वगैरह भी नहीं लेकर जाने हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखना, स्कैनर, किताबें, नोटबुक, पर्चियाँ, वाइटनर, वाइटनर भी नहीं लेके जाना है, है ना। Mobile phone, Bluetooth, earphone, microphone, pager, अन्य किसी भी प्रकार का संचार उपकरण, स्लाइड रूल, किसी भी प्रकार का हथियार, ये कुछ भी जो है आपको लेकर नहीं जाना है। यहाँ पर देख लो आपका प्रवेश इसके अगर ये लेकर जाते हो तो आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा। और एक और इम्पोर्टेंट लाइन जो आपको देखनी है यहाँ पर, वो ये कहा गया है कि केंद्र पर ध्यान से देखो, कई सारे होते हैं ना कि चलो इनको लेकर चले जाते हैं फिर केंद्र पर वहाँ पर रख देंगे, तो यहाँ पर इन्होंने अच्छी तरीके से लिख दिया है, बता दिया है कि केंद्र पर इनको सुरक्षित रखने की कोई व्यवस्था नहीं है, इसीलिए आप जो है इन्हें केंद्र पर लेकर आपको ये नहीं जाने हैं, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। सिर्फ आपको चार चीज़ें जो मैंने बताई है, जो इन्होंने बताई है वो आपको लेकर जानी है। उसके बाद अगर कुछ विशेष योग्यजन परीक्षार्थी हो जिनको जो श्रुत लेखक मतलब जो आपके डॉक्टर के द्वारा जो भी निर्देश दिए गए हैं, आपको, तो वो आपके जो भी डॉक्टर हैं उनके निर्देश पर आप लेकर जा सकते हो। जो भी है उनका वो आपको दिखाना होगा कि मुझे तो डॉक्टर ने बोला है इस तरीके से जो भी है, मतलब ये। लेकिन ये कुछ स्टूडेंट्स ही होते हैं ऐसे, तो उनको ही ये आ, सुविधा दी जाएगी, बाकी सबको सबके लिए समान होगी। उसके बाद देखो इन्होंने हाईलाइट कर दिया है, बार बार ये कोविड नाइन्टीन के लिए कर रहे हैं, तो इसका ज़रूर ध्यान ध्यान रखें। ड्रेस कोड की अब बात कर लेते हैं, ड्रेस कोड में क्या क्या होना अनिवार्य है। तो ड्रेस कोड में जो है आना आपको बिल्कुल अनिवार्य है, ड्रेस कोड आपका लगेगा। तो क्या होगा ड्रेस कोड में, तो एक तो कोरोना इन्होंने हाईलाइट कर दिया है इसको, कोरोना के दृष्टिगत परीक्षा केंद्र पर विद्यार्थी को मास्क लगाकर आना अनिवार्य है। तो इन्होंने इसको हाईलाइट करके बताया ना, तो मास्क को ज़रूर लगा के जाएं। ड्रेस कोड में अगर आगे बात करें तो वो ज़रूर आपको इनकी जो वेबसाइट है वहाँ पर बताया गया है कि वहाँ पर ड्रेस कोड है, लेकिन इन्होंने यहीं पर मेंशन कर दिया गया है ड्रेस कोड को। तो ड्रेस कोड क्या रहेगा देख लो। तो आपको जो है coat, tie, muffler, jacket, jerkin, blazer, shawl, ये सभी पहनकर नहीं जाने है ना। घबरा मत जाना कि कोट वगैरह ये भी क्या कुछ कर दिया, तो ये पहनकर नहीं जाना है आपको, ठीक है। तो ड्रेस कोड में ये ध्यान रखें, इन चीज़ों को आप पहनकर नहीं जाओगे। सर्दी का टाइम है तो किस तरीके की जर्सी आपको पहन कर जानी है इन्होंने बताया है। तो परीक्षार्थी सिंपल शर्ट होती है, बिना जेब वाली जर्सी है ना। आपकी जो जैकेट जैकेट वगैरह है अगर उसमें जेब है तो हो सकता है उसको बारीक खुलवा लें और फिर आप वहाँ पर के भी सर्दियों का टाइम है तो सर्दियाँ सर्दी लगेगी, इसलिए सिंपल वाली जो जर्सी आती है वो पहन के चले जाना ताकि आपको अंदर प्रवेश दिया जाए, ठीक है। अदरवाइज इन्होंने जेब वाली जर्सी के लिए मना कर दिया है। स्वेटर जो भी है जेब वाला उसको न पहन के जाए। उसके साथ में इन्होंने कहा है कि आपको जो बटन मतलब बड़े जो बटन होते हैं वही वो भी नहीं लगे वो है ना, उस जो आपकी जर्सी है ना उसके उसके साथ ही ये आपको पहनकर नहीं आना है, ठीक है, बड़े बटन वाला, तो ये आपको पहनकर नहीं आए। और उसके साथ ही आ, शर्ट में किसी भी तरह का बेज नहीं लगा होना चाहिए। ऐसे कपड़े जिनमें आपत्तिजनक सामग्री आदि छुपाई जाने की संभावना हो, ये आपको पहनकर नहीं आने। महिलाओं की बात करें तो इन्होंने बताया कि जो महिलाएं होती हैं उनके बालों में रबड़ बैंड, साधारण किस्म की किसी भी हेयर पेन का मतलब प्रयोग करके आ सकती हैं। और समस्त परीक्षार्थी वापस देख लो, ये मास्क की बार बार कर रहे हैं तो इसको सिंपल मतलब ऐसे ही ना ले, आ, मास्क ज़रूर ले जाएं, अदरवाइज़ दिक्कत हो सकती है। दूसरा ड्रेस कोड में इन्होंने बताया है कि आप जो है जब तलाशी ली जाएगी तो आपका जो भी गर्म स्वेटर जर्सी जो भी है वो आपको उतार देनी है और फिर आपको वापस वो पहना दिया जाएगा, पहना पहन लेना मतलब। परीक्षार्थी को पूरी आस्तीन का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर और अपनी वेशभूषा में बड़ा बटन, किसी भी प्रकार के जड़ाऊ पिन वगैरह जो भी हैं वो डिज़ाइन वगैरह ये पहनकर आपको अनुमति नहीं होगी, ठीक है। तो इसको अच्छे से देख लेना, अदरवाइज़ फिर वहाँ पर कहाँ पर रखोगे। परीक्षार्थी को लाख या कांच की जो पतली चूड़ियाँ हैं उनके अलावा ये पहनकर जा सकते हो। इनके अलावा किसी भी प्रकार के जो भी गहने वगैरह हैं, अन्य प्रकार की चूड़ियाँ हैं, कान में बाली हैं, अंगूठी, ब्रासलेट जो भी हैं, ये आपके इनके साथ अनुमति नहीं होगी। सिंपल चूड़ियाँ पहनकर जा सकते हो। परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र पर किसी भी प्रकार की घड़ी, सैंडल, मोजे, ये बाहरी खुलवा लिए जाएंगे, धूप का चश्मा, बेल्ट है ना, जो स्टाइलिश चश्मा चश्मा होता है, belt, hand bag, hair pin, और ये कहें ताबीज़ वगैरह, कंडा ताबीज़ जो भी होते हैं ना, और ये, और टोपी, स्कार्फ, स्टोल, सोल, मफलर पहनकर परीक्षा में शामिल नहीं हो सके, नहीं हो सकते, ठीक है। तो आप ये जो भी वो टोपा वगैरह है ना, कुछ भी यहाँ पर मना कर दिया गया है। देखो स्पष्ट इन्होंने मना कर दिया है, ऐसा कुछ आप नहीं कर सकते। उसके बाद इन्होंने क्या कुछ कहा है, इन्होंने कहा है कि वो जो भी हथियार वगैरह हैं जैसे कड़ा, कृपाण, पगड़ी आदि, ये धार्मिक प्रतीक है, तो इनके लिए आपको अनुमति दी जाएगी। मतलब जैसे अपने सरदार होते हैं तो वो तो अनिवार्य है उनके पहनने पहनना, तो वो उनके साथ कुछ नहीं किया जाएगा ना, तो वो पहन कर जा सकते हो, वो पहन कर जा सकते हो क्या, वो तो पहन कर जाते ही है, तो उनके लिए मना नहीं किया गया है, ठीक है। एक घंटा तीस मिनट पहले आपको उपस्थित होना है। स्क्रीनिंग के दौरान किसी सिख अभ्यर्थी के द्वारा उपरोक्त वर्णित प्रतीकों में कोई संदेहास्पद अगर उनको लगता है कि यार इसमें कुछ छुपाया होगा, तो फिर वो आपके वहाँ पर जो है तलाशी ली जा सकती है, ऐसा कुछ इनके द्वारा बताया गया है। और उसके बाद अगर किसी का जो है यहाँ पर इनको लगता है कि कुछ गलत पहन कर आया है, तो फिर वो भी जो है आपके साथ कुछ अलग ही व्यवहार किया जा सकता है। उसके बाद इन्होंने क्या बताया है कि आपकी जो परीक्षा का आयोजन है उसके बाद यथा समय बोर्ड के द्वारा मास्टर प्रश्न पत्र और उसकी जो उत्तर कुंजी है उसकी बोर्ड की वेबसाइट पर वो अपलोड कर देंगे। तो जो उत्तर कुंजी है, आपकी जो आंसर शीट है वो अपलोड होने के बाद बहत्तर घंटे की अवधि में प्रश्न पत्र उत्तर कुंजी जो भी है आपत्तियाँ आपसे मांगी जाएगी। तो फिर आप वहाँ पर सौ रुपये के शुल्क के साथ जो भी है वो दर्ज करवा सकते हो। और यहाँ पर और कुछ भी यहाँ पर ज़्यादा बताया गया नहीं है, और ये हाईलाइट करके बताया है, इनको इसको देख लेते हैं कि परीक्षाओं के संबंध में विभिन्न सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार पर विश्वास ना करें। बोर्ड के द्वारा राज्य स्तरीय प्रतिष्ठित समाचार पत्र जैसे राजस्थान पत्रिका हो गया, दैनिक भास्कर हो गया, इनमें जो है बता दिया जाएगा जो भी चेंज होगा, जो भी आएंगे वो। उसी के साथ ही बोर्ड की जो वेबसाइट है, ये वेबसाइट है R S M S S B लिख देना, आराम से आपको मिल जाएगा। तो इस पर जो विज्ञप्ति जारी की है, ये विज्ञप्ति इसी में से मैंने डाउनलोड की है ना, तो इन पर आप विश्वास करें और इस तरीके से आपको जो है ये कुछ निर्देश आपके एग्जाम से पहले दिए गए हैं, तो इनका पालन जरूर कर लें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।